तो जैसा कि हम समझ चुके हैं एक वैलिड कॉन्टरैट के लिए वैलिड एग्रिमेंट का होना जरूरी है और वैलीड एग्रिमेंट के लिए वैलीड और वैलिड असेप्टेंज का होना जरूरी है इट मीन एक और असेप्टेंज मिलकर करके एग्रिमेंट बनाई और यसक्षाले पहले तो और अपड़ चुक के ऑफर की कंडिशन हम पड़ चुक है और ऑफर का क्या कहा गया था ऑफर का मतलब क्या है जब एक परसन अपनी विलिंगनेस दूसरे के सामने रखता है और इस view से रखता है कि सामने वाले का ascent ले सके, what is the meaning of taking ascent, basically उसका मतलब होता है कि उसकी स्विकृति ले सके, जो offer देगा, उस offer के बदले में वो उसकी स्विकृति ले सके, मतलब acceptance ले सके, clear हो गया, अब हमें पढ़ना है acceptance क्या है, अब हमें पढ़ना है acceptance क्या है, ठीक है जी चलिए acceptance के बारे में आज हमें पढ़ना है कि acceptance क्या है, acceptance के बारे में बताता है, मैं section 2 clause B, section 2 clause B of Indian contract act 1872, क्या बताता है हमें acceptance के बारे में, यह कहता है, when one person to whom the proposal is made, signifies his ascent there to, the proposal is said to be accepted, और जब एक proposal accept हो जाता है, then that proposal becomes a promise, तब वो क्या बन जाता है, promise बन जाता है, ठीक है जी, क्या कहा, कि जिस person को, जिस person को offer दिया गया है, जिस person को offer proposal दिया गया है, अगर वो person, जिसे proposal दिया गया है, वो person, उस proposal पर अपना ascent दे दे, अपनी स्विकिर्ती दे दे, then वो proposal को हम बोलते ही है, यह proposal accept हो गया है, और वो proposal अगर accept हो गया है, तो जब एक बार proposal accept हो जाता है, offer accept हो जाता है, then that offer or that proposal becomes a promise, section 2 clause B of Indian contract act 1872, clearly tells about it, ठीक है जी, यहां तक आपको clear हो गया होगा, let me take an example, example क्या है, सुनिएगा, example सुनिएगा, एक Mr. A है, इसने Mr. B को एक offer दिया, तो इस condition में, इस condition में सुनिएगा, अब B जो है, B ने acceptance दे दी, B ने acceptance दे दी, offer के लिए, कि हाँ बई, मेरी तरफ से यह offer accepted है, मैं ऐसा करूँगा, वो स्मिकर्थी दे चुका है, तो इस person को, इस person को हम बोलेंगे, offeror, और इस person को हम बोलेंगे, असेप्टर, या फिर हम इसको, दूसरे नाम से भी जानते हैं, जिसे हम बोलते हैं क्या, जिसे हम बोलते हैं जी, प्रॉमिसर, और इसको भी हम दूसरे नाम से जानते हैं, जिसे बोलते हैं, प्रॉमिसी, क्लियर हुआ? जी सर क्लियर हो गया. तो A ने अगर B को आफर दिया तो A आफर होगा या प्रोमिसर होगा और B असेप्टर या फिर प्रोमिसी क्लियर हो गया. तो जब भी भाई साब जो है भी अपनी असेप्टेंस देता है तो ये जो परपोजल है ये जो ओफर दिया गया है अगर इसमें असेप्टेंस जुड़ जाए तो देन डैट ओफर विकम सा प्रॉमिस इसको हम क्या बोलेंगे ये प्रॉमिस बन गया है ठीक है जी समझ में आ गया जी सर समझने आ गया अब आगे की बात करता है एक कोंट्रैक्ट कम इंटु एक्यस्टेंस ऑंली अप्टर आप्टर अपेलिड़ असेप्टेंस ऑंफर वैलीड ऑपर मैंने क्या पूला था कि कांट्रैक्ट होने के लिए वैलिड एग्रीमेंट का जरूरी है वैले डि depend करता है कुछ चीजों पर, कुछ conditions पर, ठीक है, जैसे कि acceptance जो है by free consent होनी चाहिए, acceptance proper way में होनी चाहिए, ये सारी चीज़े है, तो अब कुछ legal rules है regarding valid acceptance, बलब कुछ एक legal rules है, जो कि हमें समझने होंगे एक valid acceptance होने के लिए, अगर किसी acceptance को हमें देखना है कि वो valid है या नहीं है तो हमें ये सारी-सारी conditions पढ़ने पढ़ेंगी, चरिए जी पढ़ते हैं, condition number one, point number one देखेंजी, point number one, क्या कहता है point number one, कहता acceptance must be, acceptance must be given by a person to whom it is made, क्या कहा है, सीधा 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 सा कहा गया, कि acceptance वही दे सकता है, जिस व्यक्ति को या जिस person को offer दिया गया है, एक person जिसको offer दिया गया है, वही person क्या कर सकता है, उस पर अपना ascent भी दे सकता है, मतलब अपनी स्वीकिर्थी, अपनी acceptance दे सकता है, चलिए, इसको समझ दिते हैं, और आगे क्या करता है, An offer can be accepted only by the person or persons to whom it is made and with whom it imports an intention to contract, जिस से आप contract करना चाहते हैं, जिसको आपने offer दिया है, वही person, that particular person can accept the offer, CDC बात, वही person क्या करेगा, offer को accept करेगा, it cannot be accepted by another person without the consent of the offer, क्या कहा गया, मैंने काशी जी को, या मैंने शिवम जी को एक offer दिया, और शिवम जी के बिना permission के, या उस consent में हमें नहीं पता था, मुझे नहीं पता था, कि काशी जी से कोई उनका relation है या नहीं है, काशी जी को उन्होंने बोला है या नहीं बोला, काशी जी मुझे वह offer accept करते हैं, तो वह valid acceptance नहीं मारे जाएगी, because मैंने जो offer दिया, वह शिवम को दिया है, तो शिवम ही कर सकते हैं, समझ आ गया, clear हो गया, कहता CDC की बात है, if you make to, if you propose to make a contract with P and Q, P and Q के साथ आप contract करना चाते हैं, Q substitute himself for P without your consent, आपकी जानकारी में नहीं था, और Q ने क्या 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 क्या, Q कहता है, मेरे से contract कर लीजिए, P ने मुझे बोल दिया, तो अब यह क्या कह रहा है, कि भाईया, यह validity नहीं है, यह सिर्फ अकेले अपना person की अपने स्विक्रिती दे सकता है, साथ वाले की थोड़ी दे सकता है, clear, आगे, point number two, point number two क्या कहता है, acceptance may be express or implied, दुबारा से offer भी express or implied हो सकता है, हाँ जी हो सकता है, वैसे ही acceptance भी express और implied हो सकती है, express कहने का मलब by clearly speaking words और in writing, हम क्या कर सकते हैं, या तो हम बोल कर अपनी acceptance दे सकते हैं, या फिर हम लिख कर अपनी acceptance दे सकते हैं, तो यह था हुआ express, यह क्या हुआ express, तो express acceptance क्या होती है, acceptance आप by words spoken या फिर written में अगर आप दे रहे हैं acceptance तो वो express acceptance कहलाएगी, लेकिन कई बार ऐसी acceptance होती है, जिसे हम बोल कर और लिख कर नहीं देते, वो circumstances के हिसाब से, परिस्तितियों के हिसाब से वो acceptance माल ली जाती है, जैसे कि आप ने पब्लिक transport बस में board किया, तो यह acceptance है, ATM से cash निकालना, यह भी acceptance है, यह कैसी acceptance है, इंप्लाइड, यह इंप्लाइड है, वहाँ पर by words से speaking या written में नहीं हो रहा है, लेकिन फिर भी वहाँ पर क्या माल ले जाएगी, acceptance माल ले जाएगी, same as offer, offer भी कैसे express भी हो सकता है, वैसे acceptance भी express भी हो सकती है, चलिए जी, example पढ़ते हैं, बहुत interesting example है, सुनिए जो, बहुत interesting example है, क्या कहता है, example number one, example number one, तो क्या हुआ, मैं आपको एक example देता हूँ, यह example क्या है, एक auction हो रही है, auction मतलब निलामी हो रही है, निलामी में x जो है, वो highest bidder है, उसने सबसे ज़्यादा बोली लगाई है, तो जो सामने auction है, जो बोली मतलब उसको पूरा perform कर रहा है उसने इलामी को, उसने offer को accepted कैसे किया, x के दुआरा दिये गए offer को, उसने कुछ बोला नहीं, कुछ लिखा नहीं, कुछ writing में नहीं दिया, बस उसने hammer को strike किया, तो जो यह acceptance दी गई है, by the striking of hammer दी गई है, तो यह क्या है, यह है, implied acceptance, यह क्या है, implied acceptance, for example, मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपने movie देखी हो, धड़कन, अक्षय कुमार, सुनील सेटी और शिल्पा सेटी की, movie है धड़कन, धड़कन में क्या होता है, कि अक्षय कुमार और सिल्पा सेटी का जो घर है, वो निलामी होने के कागार तो उसमें लोग बोली लगाते हैं, कोई पचास लाग, कोई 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 कोई, तो महाँ पर जो सुनील सेटी होता है, देव का करेक्टर जो उसने प्ले किया है वहाँ पर, तो देव साब महाँ पर सबसे ज़्यादा बोली लगाते हैं, यह एक offer ही तो था, बैं मैं इस building को, इस घर को इतने रुपे में खरीदना चाहता हूं, उसने offer दिया, सामने वाले person ने कोई acceptance return में नहीं दीती, सामने वाले person ने बोल करके कुछ नहीं कहा था, उसने hammer strike किया था, हतोड़ा मारा था, और वो क्या होता है, कि निलामी का एक तरीका होता है, बिड लगाने का, striking of hammer, ये भी एक implied acceptance है, ठीक है जी, तो इसको implied acceptance के example में आप समझ सकते हैं, याद रखेगा धरदन मूवी का example, और अभी तो IPL में भी auction होई थी, खिलाड़ी पिकेते हैं, तो वो भी आप example याद रख सकते हैं, example number two, example number two में क्या कहता है, A ने offer किया B को कि वो अपनी कार बेचेगा 40,000 रुपे में, B ने क्या काम करा, B ने उसे कुछ बोला नहीं, पर B ने एक bank draft बनवा लिया, 40, sorry, 4,000 रुपे का, 4,000 रुपे था ये, 4,000 रुपे में कार बेचने के लिया था, तो 4,000 रुपे का, B ने draft बनवा लिया, bank draft, और किसके favor है इन favor of A, और A को सौंप B दिया, क्या उसने ये कहा था, क्या है, मैं आपके offer को accept करा, नहीं, उसने क्या करा, उसने तो एक demand draft बना लिया, एक bank draft बना लिया, और A को सौंप दिया, लो जी, तो ये क्या है, ये express ascent है, क्योंकि वो अपने speaker दे दे रहा, return में, समझ में आ गया, तो ये signify कर रहा है, कि B जो है, वो उसके car को खड़े दना चाहरा है, 4,000 रुपे में, तभी तो उसने 4,000 रुप का bank draft बनवा कर तो उसको दे दिया, check बनवा करके दे दिया, in favor of A, clear हो गया, दोना example, I think आप तो clear हो गए होंगे, चलिए लिए, point number 3, acceptance by performing conditions और receiving consideration, अब ये क्या है, section 8, section 8 में हमें पूरा इसको पढ़ना है, वैसे, चलिए, यहाँ पर पढ़ लेते हैं, क्या कहता है कि acceptance by performing conditions, अगर हमने कोई condition perform कर दी, या फिर हमें consideration receive हो गया, तो भी acceptance मान ली जाएगी, यह क्या मतलब है, performance of the conditions of a proposal, or the acceptance of any consideration for a reciprocal promise, which may be offered with a proposal, is an acceptance of the proposal, कहरा कि आप मुझे एक बार बताईए जी, अगर आपको कोई समान में ने deliver कर दिया, आपने order दिया था, और order देने के बाद मैंने आपको समान deliver कर दि अब वो समान आपने रख लिया, तो इसका मदब क्या है, आपने offer को accept कर लिया और नहीं कर लिया, offer accept कर लिया, सीधी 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 है, चलिए, point number four, acceptance must be given to the offerer, और any person authorized by him, अब सुनिएगा मेरी बात, यह क्या है, acceptance किसको देनी है, पहली condition यह है, कि जिसने offer दिया है, उस को आप acceptance देंगे, offerer, offerer नला, who makes the proposal, जो proposal बनाता है, जो offer देता है, तो जिसने offer दिया है, प्राइमरी आपका जो responsibility है, प्राइमरी, वो तो यह है कि यह acceptance उसको दो, जिसने offer दिया है, लेकिन अगर offerer ने किसी person को authorize कर रखा है, कि मेरी जगा आप इसको भी बता सकते हो, इसक को भी आप अपने acceptance दे सकते हो, then you can inform to that person, आप उस person को inform कर सकते है, उस authorized person को, clear हुआ या नहीं हुआ, यह तो simple सी बात है, इसमें कोई ज़्यादा हो, चलिए, फिफ्ट पॉइंट देखते हैं, फिफ्पॉइंट देखते हैं, फिफ्पॉइंट क्या कहता, acceptance must be absolute and unqualified, acceptance कैसी हो होनी चाहिए, absolute होनी चाहिए, absolute ठीक है जी, और unqualified होनी चाहिए, चलिए जी अभी समझते हैं, इसको क्या है, एक example ले ले लेते हैं, सीधा-सीधा, clear हो जाएंगी सारी बाते, एम ने, एक एम परसन है, उसने offer किया कि वो अपनी जमीन बेचेगा, एन को 280 यूरो में, हम माल लेते हैं, जी हमारे तो लाक रुपे हैं, ठीक है, जी 2,80,000 रुपे हैं, ऐसा माल लेते हैं, हमारे रुपीज में, currency में, एन ने accept कर लिया offer, और उसने 80,000 रुपे, 80,000 करता रहूँगा, मुझे एक बाद बताई है, यहां पर क्या M ने कोई offer दिया था, कि वह तु इंस्टॉल्मेंट में दे दी हो, कोई दिक्कत नहीं है, उसने क्या का था, मेरी जमीन में, जमीन बेखूंगा, दो लाक रुपे में, एन ने, 80,000 रुपे, डाउन पेमेंट कर से, तो यहां पर आपको साफ साफ मैं समझा दूँ, कि यह absolute और unqualified acceptance नहीं है, क्या उसने acceptance दी है, नहीं है, तो यह offer दे रहा वली की उल्टा, M ने N को offer दिया था, कि मैं आपको जमीन बेखना चाहता हूं, 280,000 रुपे में, N ने कहा कि ठीक है, मैं offer accept कर लूँगा, लेकिन 80, 60,000 रुपे तो मैं आपको down payment दूँगा, और 50,000 रुपे पर installment के हिसाब से, मैं आपको बाखे का balance चुका हूंगा, तो यहां पर बताया गया, कि यहां कोई contract है ही नहीं, M और N के बीच में, क्योंकि यहां पर acceptance जो absolute or unqualified नहीं है, I think you got my point, Point number six, acceptance must be communicated by the acceptor only, very important, सुनिए क्या, communicated का मतलब है कि उस person तक वो बात पहुँच जाए, उसकी knowledge में वो बात पहुँच जाए, तो क्या कह रहा है, मालीजे सुलिए, जिहां से सुनिए गा, बहुत interesting example है, example से ही समझ लेते हैं, इसको, एक P, एक person है, जिसने की principal post के लिए apply कर दिया, और वो select भी हो गया, वा selected, ठीक है जी, जिहां से सुनिएगा, एक P, एक person है, जिसने principal post के लिए apply किया, और वो select भी हो गया, but no formal communication was sent to him, joining letter नहीं मिला उसको, उसको joining letter नहीं मिला है, सुनिएगा दियान से, P ने apply किया था, select भी हो गया, principal की post के लिए, लेकिन अभी तक उसे formally, officially कोई communication received नहीं हुआ, उसको joining letter नहीं मिला, officially वो अभी selected नहीं है, अब एक L, एक person है, जो की managing committee का member है, managing committee क्या, जो ये decision ले रही है, ठीक है, कि P जो है, वो principal post के लिए selected है, example ये है, कि P एक person है, जिसने की apply किया है, principal post के लिए, और वो select भी हो गया है, लेकिन अभी तक उसे कोई formal information नहीं मिली है, कोई उसे joining letter नहीं मिला है, कोई उसे written में कोई letter नहीं मिला है, क्या आप selected है, लेकिन एक L एक person है, जो managing committee का member है, managing committee का member है, जिसने ये decision लिया था, उसने ये बात बता दी किस को, P को, कि अभी तेरा selection हो गया है, लेकिन बाद में पता चला कि meeting के दौरान उसकी appointment cancel कर दी गई है, यहां से सुनियेगा, अब इस person ने जो P भाई साहब है, जो principal post के लिए आये थे, इन्होंने case file कर दिया, managing committee के खिलाब, इसने managing committee के खिलाब case file कर दिया, कि आपने मिरे साथ दोखा करा है, पहले select कर लिया, फिर आपने मिरे को cancel कर दिया, मैं आपको बता दूँ, यहां पर court का decision यह है, कि भाईया, आपके और उसके बीच में कोई contract था क्या, नहीं था, क्योंकि यह communication था ही नहीं, क्या आपको उन्होंने बताया था, आप selected हो, क्या आपको उन्होंने रिटन में दिया था, क्या आप selected हो, कोई communication आपके पास आयती है, आप selected हो, नहीं, किसी एक person के कहने पर, आपने कैसे मान लिया, L managing committee का member है, तूरी managing committee L थोड़ी है, पास समझे या नहीं समझे, हाँ, अगर managing committee के तरफ से L को बोला जाता है, कि आप जाईए और उसको यह बात बता दीजिए, यानि उसको authorize किया जाता, तब ही, यह जो case होता, in favor to be हो, समझाया, case clear हो गया बिल्कुल अब आपको, तो acceptance जो भी है, वो communicated होने चाहिए, असेप्टर को, सिर्फ, ऐसे नहीं है, कोई भी आपको बोले और आप माल लेंगे, clear, point number six भी clear हो गया, point number seven, point number seven क्या कहता है, acceptance should be in prescribed or reasonable mode, section seven, subsection two, क्या कहता है, कि acceptance आप कैसे देंगे, जो आपको बोला गया ना, उस हिसाब से, अगर आपको बोला गया था कि WhatsApp के थुरू, मैसेज कीजिएगा, acceptance दीजिएगा, तो WhatsApp के थुरू कीजिए, अगर आपको बोला के mail डालिएगा, तो mail डालिएगा, जो भी mode आपको बताया गया, उसी mode में आपको acceptance देनी होगी, clear, example सुनिए, offer दिया गया, offer दिया गया, और ये बोला गया कि ये, टेलीग्राम के थुरू, टेलीग्राम के थुरू, मुझे अपनी acceptance दे देना, लेकिन acceptance दी गई messenger के थुरू, तो क्या ये acceptance मानी जाएगी, there is no acceptance of the offer, थी दी बाद, बास समझ गया, जो mode बोला, उस mode में, असेप्टर ने acceptance नहीं दी, सामने वाले व्यक्ति ने अपनी स्विक्रती नहीं दी, जिस mode में बोला गया था, तो ये acceptance, acceptance नहीं मानी जाएगी, पॉइंट नम्बर एट, पॉइंट नम्बर एट, acceptance must be given with a reasonable time and before offer lapses, देके, before offer lapses का मतलब होता है, lapse का मतलब होता है, खतम हो जाना, मुझे एक बास बताईए, आपको offer दिया, आप उस offer को कब accept करेंगे, offer खतम होने के बाद, या offer खतम होने से पहले, तो आप कहेंगे, सीजी सीजी बास सा, offer खतम होने से पहले करेंगे, और reasonable time का मतलब क्या है, reasonable time का मतलब होता है, कि देखिए, ये reasonable time जो लिखावा है, ये condition to condition differ करेंगा, जिस तरीके का काम होगा, जिस तरीके का contract होगा, जिन परिस्तितियों के हिसाब से contract होगा, उन परिस्तितियों, उन चीजों के हिसाब से reasonable time लिया जाएगा, किलियर हो गया है नहीं हो जी किलियर हो गया अम मेरी बात सुनियेगा एक ऐग्जांपल सुनिये एग्जांपल क्या कहता है M ने, M ने किसी company के share खरीदने के लिए apply कर दिया, M ने किसी company के share खरीदने के लिए apply कर दिया, सुनिएगा यहाँ पर example, एक person है M, उसने एक company में apply किया for the purchasing of shares, apply किया shares के लिए एक company में, सुनिएगा यहाँ से, और यह जो किया था, यह किया था इसने जून में, कब किया था इसने, जून में, ठीक है जी, और company ने, company ने share allot कर दिये, share allot कर दिये, और यह जो allot किये, देखिए, company ने allot किये, वो किये नवंबर में, नवंबर में अब मुझे एक बात बताईए एम भाई साम मना कर रहे है कंपनी को कि मैं ये शेर नहीं लेना चाहता कब नवंबर में नवंबर के बाद अलॉटमेंटिक होने के बाद तो यहां पर decision यह है यहाँ पर यह पाया गया यह मना नहीं कर सकता यह acceptance जो यह है भाई साव यह जो है यह कब दे सकते थे यह दे सकते थे नवंबर से पहले पहले जून और नवंबर के बीच में कर सकते थे एक बार share आपको मिल गए तो फिर धोड़ी मिलेंगे क्लियर ज़िए देखे एम एक परसन है जिसने एक कंपणी में शेयर एपलाई कर दिये जून में अलॉटमेंट की गई नवंबर में पर वो मना कर रहा है कि मैं शेयर नहीं लूँगा तो सीदी सीदी बात है वो मना नहीं कर सकता क्योंकि एक acceptance देखें सीदी सी बात है ना कि कं कॉन्वमबर से पहले पहले मना कर सकता था कि मैं नहीं लोगा कि लिए फोटनां पर क्या पाया गया चाहते चांट क्यूंट nä 눈 क्या कि नमपर प्रिसीडेन ऊफर का मनदब क्या है एसेटनस मस्च भी गिवन आफ्टर से पहले ही आप असेप्टेंस दे हैं। कर रहा है तो पहले से ही नहीं कर देगा कैसे होने वाली तो पहले कर सकते तो यह समझ में आगया होगा आपको को कि offer मिलने से पहले ही आप acceptance नहीं दे सकते ऑफर मिलेगा उसके बाद acceptance दी जाएगी तो offer से पहले acceptance कभी हो ही नहीं सकती क्लियर पॉइंट नमबर 10 पॉइंट नमबर 10 क्या कहता है rejected offer can be accepted only on reliever समझिए एक बार आपको offer मिला offer आप ने reject कर दिया अब आप आप दुबारा से उसको accept करना चाहते है तो कब कर सकते जब वो offer दुबारा से आपको दिया जाए एक बार offer reject कर दिया जाए तो आप acceptance नहीं दे सकते कब तक कि offer दुबारा ना दिया जाए renewal ना किया जाए के लिए सुनिएगा दिया और से example एक X ने offer दिया अपनी कार बेचने के लिए वाई को 50,000 रुपे में वाई ने reject कर दिया offer वाई ने reject कर दिया offer और उसने कहा भई मैं तो 40,000 रुपे में ले सकता हूँ ठीक है अब ये offer हो गया reject चलिए अब बाद में वाई ने कहा कि चलो भई लेकिन offer क्या हो गया था reject हो गया था तो यह कब हो सकता है अब दुबारा असे जब वह दुबारा से ओफर दे एक्स को एप्रोच करेगा कि यह मुझे दुबारा से ओफर दे एक्स ओफर देगा उसको फिर वह कर सकता है अदर्वाइस असेप्ट नहीं कर सकता है क्लियर हुआ या नहीं हुआ